नमस्कार, आप देख रहे हैं janbhawanatimes, आपके साथ मैं हूं अंकिता। अक्सर हम अपने घर को सजाने के लिए या फिर घर में सुख समृद्धि और संपन्नता लाने के लिए तरह-तरह की चीज़ें ले आते हैं, जैसे कि कोई प्लांट हो, देवी देवताओं की मूर्तियां हो, लकड़ी से बना कोई भी आइटम हो या फिर कोई शोपीस ही क्यों ना हो। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि घर में रखा ये सामान आपकी बर्बादी का कारण भी बन सकता है? तो आइए आपको बताते हैं कि घर में कौन सी लकड़ी का सामान लाने से बचना चाहिए। जब भी आप घर को सजाने के लिए या फिर किसी भी कारण से कोई सामान खरीद रहे हैं तो उसकी लकड़ी पर बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि कई बार लकड़ी से बना सामान घर में रखने की वजह से बहुत ही अशुभ फल मिलने लगते हैं। कहा जाता है जिस पेड़ से दूध निकलता है, यानी कि सफ़ेद रंग का चिपचिपा पदार्थ, इससे बनी मूर्तियां या फिर किसी भी तरह का आइटम अपने घर में बिल्कुल भी ना रखें, क्योंकि ये घर में नकारात्मक ऊर्जा बढ़ाता है। अगर किसी मूर्ति या सामान को बनाने के लिए किसी कमज़ोर पेड़ की लकड़ी का इस्तेमाल किया गया है तो उसे भी ना खरीदें। दरअसल कहा जाता है कि जिस पेड़ को दीमक या चींटियां खोखला कर देती हैं, उससे बने आइटम घर पर नहीं रखने चाहिए, क्योंकि ये इंसान को आर्थिक रूप से कमज़ोर बनाती हैं। साथ ही साथ उस मूर्ति या आइटम को घर पर बिल्कुल भी ना लाएं जिसको बनाने के लिए शमशान की लकड़ी का इस्तेमाल किया गया है। इसकी वजह से घर में नकारात्मक ऊर्जा बढ़ जाती है, साथ ही ये आपको आर्थिक रूप से कमज़ोर भी बनाती है। तो अगर अब जब भी मार्केट से आप अपने घर को सजाने के लिए कोई भी सामान खरीदने का प्लान कर रहे हैं तो इन बातों का विशेष ध्यान रखने की ज़रूरत है। इस खबर पर आपकी क्या राय है, ज़रूर बताइए। जुड़े रहिए janbhawanatimes के साथ। नमस्कार।